आपका पढ़ना ही काम है सर, जिसके सारी दिक्कतें चलती रहती है जिंदगी में, कोई चीज कभी खत्म नहीं होने वाली, चाहे कुछ भी कोशिश कर लो। और जितनी ज्यादा प्रॉब्लम आएगी ना उतना उतना आपको कुछ सिखा के जाएगी वो। चलिए सर बहुत हो गई बातें, अब आ जाते हैं आगे हम पॉइंट पे। कहता है क्या सर, दस हजार रुपए रिडीमेबल preference share, दस हजार नंबर है रिडीमेबल preference share इक्वली, आपका इक्विटी शेयर है, ठीक है सर, सिक्योरिटी प्रीमियम है, ओके, जनरल रिजर्व है, ओके, प्रॉफिट एंड लॉस है, करंट अकाउंट है, ठीक है, इधर कुछ ना कुछ दे रखा है। कहता है eight percent preference share to be redeem at a premium दस परसेंट पे, यानी सर जो preference share है उसे दस परसेंट पे रिडीम करेंगे। मतलब sir, sir preference share capital की बात करें ना हम, तो preference share कैपिटल कितने हैं सर, दो लाख, दो लाख ही है ना, बीस लाख है सर, बीस लाख है, कितने हैं, बीस लाख। और कहता है इसको रिडीम करेंगे टेन परसेंट प्रीमियम पे, तो सिक्योरिटी प्रीमियम कितना आएगा, दो लाख। इसका मतलब सर बड़ी सीधी सी बात है, हमें बाईस लाख रुपए का इंतजाम करना पड़ेगा पेमेंट करने के लिए, और सीआरआर के अकॉर्डिंग या कुछ भी करो उसके लिए आपको बीस लाख रुपए का इंतजाम करना है। आगे देखना मजे की बात सवाल में क्या कहता है, fresh issue of equity share to be made extent of required terms of provision of the companies act दो हज़ार तेरह। फ्रेश इशू उतना ही करना जितना जरूरी है, ऐसा नहीं कि बहुत सारा करके बैठ जाना, यानी वही हो गया मिनिमम। अब मिनिमम में यहाँ पे कोई फॉर्मूला वॉर्मूला नहीं लगाना सर आपको, क्यों नहीं लगाना, वो इक्वेशन नहीं बनाना, क्योंकि जो फ्रेश इशू है वो एट पार है, जब प्रीमियम होता है ना तब वो हम इक्वेशन बनाते हैं। आगे देखिए, all investment were sold of market value, market value यानी ये वाला इन्वेस्टमेंट जो था ना उसको बेच दिया आपने इतने का, तो सर फायदा हो गया, तो इन्वेस्टमेंट बेचने की एंट्री कर देंगे हम। Temporary bank overdraft to be arrange in case of shortage of fund, temporary bank overdraft, bank overdraft क्या हो गया हमारा, अगर कोई शॉर्टेज ऑफ फंड, मतलब भैया तुम पैसा बाईस लाख रुपए दोगे, मामूली अमाउंट है क्या बाईस लाख रुपए देना, आप दोगे तो आपके बैंक में शॉर्टेज हो जाएगा, जब बैंक में आपका शॉर्टेज होगा तो उस फंड का अरेंजमेंट करना, तो कहता है टेम्परेरी बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक वालों से बोलना भैया उधार दो हमें, preference शेयर होल्डर को क्या करना है, पेमेंट करना है। The company redeem preference share first April two thousand nine except the share holder two hundred preference could not be trace. Sir इस लाइन का मतलब क्या है, जब हम रिडीम करने गए हमने बोला आजा भाई preference शेयर होल्डर तेरे को पैसे देंगे, जिसमें से दो सौ शेयर होल्डर को देखते देखते परेशान हो गए, बुलाते रहे बुलाते रहे, वो मिला नहीं, कुड नॉट बी ट्रेस, तो उसको पैसे हम नहीं देंगे, जब मिला ही नहीं तो नहीं देंगे। यानी बाईस लाख रुपए हम देने के लिए तैयार है, लेकिन दो सौ शेयर होल्डर के पेमेंट नहीं हो पाएगा। तो इसमें एक मजे की लाइन यही था जो कि था, subsequently the company issue bonus share in the ratio of equity share. कहता है सब्सिक्वेंटली इसके बाद ये काम काज करने के बाद कंपनी ने बोनस शेयर इशू किया in the ratio one equity share for every four, यानी चार के बदले में हम एक दे देंगे equity share including the new issue, यानी नए इशू जो करे हैं उसके साथ साथ। तो सर हिसाब किताब बना लो ना कितने नए इशू करना है, बहुत सिंपल सी बात है। अब देखो हिसाब किताब बनाते हैं, हमें preference शेयर होल्डर को जो पेमेंट करना है वो टोटल बाईस लाख करना है, है ना। बाईस लाख में तो दो लाख रुपए क्या होगा इसका, बोलो। और 20 लाख क्या होगा? फेस वैल्यू, ठीक है। इसका सीआरआर होता है, इसका कोई सीआरआर नहीं होता। अब देख लेते हैं हमारे पास रिजर्व फंड में कितने रुपए पड़े हैं। सर पहले हम देख लेते हैं सिक्योरिटी प्रीमियम में कितना है भैया। सिक्योरिटी प्रीमियम में तीन बीस है, तो भैया सिक्योरिटी प्रीमियम तो यूटिलाइज हो जाएगा। तीन लाख बीस हजार है हमारे पास, तो दो लाख तो सिक्योरिटी प्रीमियम यूटिलाइज हो गया, कोई चिंता वाली बात है ही नहीं, तो ये तो जीरो हो सकता है। अब फेस वैल्यू का इंतजाम करो, सिक्योरिटी प्रीमियम का तो इस्तेमाल ही नहीं हो सकता, तो ये तो रह गया, खत्म हो गया। चलो जनरल रिजर्व बारह लाख है, प्रॉफिट एंड लॉस तीन लाख बीस हजार है, तो यानी बारह और तीन कितने हो गए, पंद्रह लाख बीस हजार। तो पंद्रह बीस में से अब कहां से लाएं पैसा, अब तो कोई उपाय है नहीं, अब क्या करो, फ्रेश इशू ही करो। तो कितने पैसे कम पड़ गए सर, कितने पैसे कम पड़ गए, ये कितने बचे, चार लाख अस्सी हजार कम पड़ गए, और चार लाख अस्सी हजार का ही फ्रेश इशू करना पड़ेगा। दैट इज आपको चार कितने रुपए का एक शेयर नहीं बताया तो मान लो आपको अड़तालीस हजार number of share fresh issue करना पड़ेगा, फ्रेश इशू करना पड़ेगा। अगर सिक्योरिटी प्रीमियम होता ना तो वही फंडा लग जाता सर, जो कि पहले हमने सीखा था इक्वेशन मेथड से कि कितना एन, यहाँ पे कोई इक्वेशन नहीं लगेगा, जितने पैसे चाहिए उतने करने पड़ेंगे। यहाँ सिक्योरिटी प्रीमियम में कुछ पैसा बच जाएगा, कितना बच जाएगा सर, एक लाख बीस हजार, क्योंकि इसको यूज ही नहीं किया जा सकता, उसको इस्तेमाल करना पॉसिबल ही नहीं है। बिल्कुल सर, चलिए यहां तक पहले कैलकुलेशन में देखिए आप किसी बच्चे को कोई डाउट है तो, यहां तक बच्चे को किसी को डाउट, सौ का, बिल्कुल सौ का ले लो, दस का ले लो, आपकी इच्छा है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। सौ का ले लो, दस का ले लो, आपकी इच्छा है, वो आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है, इसमें घबराने सोचने वाली कोई बात ही नहीं है। थोड़ा सा इसके अंदर मैं थोड़ा सा चेंज करूंगा क्योंकि हम ना इन्वेस्टमेंट को प्रॉफिट पे बेच रहे हैं, शायद देख लेते हैं। इन्वेस्टमेंट कितने का, आठ का, कितने का बेच रहे हो, चालीस, अस्सी हजार और आगे। देखिए यहां पे देखिए थोड़ा सा चेंज कर देते हैं सर, क्या चेंज करोगे ये ध्यान से निकल गया सर। एक तो पंद्रह बीस हमारे पास है सर, पंद्रह बीस कैसे हैं इसको ही बता दें, यहां लिख देते हैं सर। हमारे पास जीआर में है कितना है, बारह लाख। सर पी एंड एल में है कितना है, तीन बीस, कितने हो गए, पंद्रह बीस। सर जब हम उसको बेचेंगे ना, किसको, इन्वेस्टमेंट को, तो इन्वेस्टमेंट को बेचने के बाद भी हमारे पास आएगा अस्सी हजार। कैसे सर, आठ का सामान एक, तो कितने हो गए हमारे पास, सोलह लाख। तो सर यहाँ पे हम ना ये पंद्रह की बजाय कि हम क्या लिख देते हैं सर, यहाँ सोलह लाख रुपए लिख देते हैं, तो चार लाख रुपए की रिक्वायरमेंट होगा, दैट इज टेन रुपीज का ईच मान लो, तो चालीस हजार फ्रेश इशू करेंगे, दैट्स इट। कोई दिक्कत कोई परेशानी, फटाफट से काम स्टार्ट कर देते हैं, बड़ी देर हो गई इसको पढ़ते पढ़ते। पहले इन्वेस्टमेंट बेचो, तो इन्वेस्टमेंट बेचोगे तो बैंक में पैसा आएगा सर, बैंक में कितना पैसा आएगा बता दो फटाफट, आठ लाख अस्सी हजार। आपका इन्वेस्टमेंट कितने का था, टू इन्वेस्टमेंट सर आठ लाख का था, बाकी क्या हो गया सर, प्रॉफिट हो गया, तो to profit and loss profit हो गया कितने का, अस्सी हजार। लो जी लो इन्वेस्टमेंट बेच दिया, हमारे पास इन्वेस्टमेंट बिक गए, आठ लाख अस्सी हजार खाते में आ गया है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि एक लोन लेने वाली भी बात बोल दी इस क्वेश्चन ने, उसको भी हमें पूरा करना है, है ना, लोन लेने की बात भी बोल दी है। चलिए अब बुला लेते हैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, भैया आ जाओ या फ्रेश इशू कर देते हैं। तो बैंक अकाउंट डेबिट, बैंक में पैसा आ जाएगा कितने सर, चार लाख रुपए, और to six share application, share application कितना आ जाएगा सर, वो भी चार लाख आ जाएगा। और अगली एंट्री क्या करेंगे sir, share application to equity कितने, चार लाख, सिक्योरिटी प्रीमियम है ही नहीं तो सवाल ही पैदा नहीं होता कुछ भी। चलिए बुला लीजिए, किसको बुला ले भाई, प्रेफरेंस शेयर होल्डर आ जाओ, कितने परसेंट, आठ परसेंट, आठ परसेंट preference share कैपिटल कितने, बीस लाख। भैया तुम्हें सिक्योरिटी प्रीमियम देंगे, चिंता मत करो, कितने, दो लाख। और आ जाओ प्रेफरेंस शेयर होल्डर कितने, बाईस लाख। जैसे ही हम इसे पेमेंट देने पहुंचे तो हमारा कुछ शेयर होल्डर था भाग गए, यानी मिले नहीं, भाग नहीं गए बेसिकली, मिले नहीं। कितने प्रेफरेंस शेयर होल्डर नहीं मिले सर, दो सौ। तो दो सौ को हम कितना नहीं दे पाएंगे, एक सौ दस रुपए नहीं दे पाएंगे। इसका मतलब दो सौ इंटू एक सौ दस कितने हो जाएंगे, ग्यारह दूनी बाईस, यानी बाईस हजार रुपए नहीं दे पाएंगे, यानी बाईस हजार रुपए नहीं पेमेंट करना। यानी जब हम करेंगे ना प्रेफरेंस शेयर होल्डर, ड्यू तो सबको किया लेकिन पेमेंट सबको नहीं हो पाएगा, तो बाईस हजार कम हो जाएगा बाईस लाख में से, तो कितना हो जाएगा, इक्कीस लाख, इक्कीस लाख अठहत्तर हजार, इक्कीस लाख अठहत्तर हजार टू बैंक। बताइए किसी बच्चे को कोई समस्या, टू बैंक इक्कीस लाख अठहत्तर हजार, twenty one lakh seventy eight thousand rupees. तो सर यहाँ पे क्या है सर, पैसा कितना है सर, पैसा कितना है, बाईस लाख देना था, मैं तैयार था बाईस लाख देने के लिए, लेकिन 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 मगर इसमें से कितने बाईस हजार रुपए नहीं दे पा रहा हूं, नहीं दे पा रहा हूं इन द सेंस, कहता है ना क्वेश्चन में, सवाल को देखिए ना, आपको कह रहा है ये, कहाँ कह रहा है अभी दिखाते हैं आपको। सर क्या कह रहा है पढ़िए, the company redeem preference share on first April except in case share holding, जिसके पास दो सौ शेयर है preference share, who could not be trace, trace का मतलब नहीं पाया गया तो पैसे भी नहीं देंगे भाई, सीधी सी बात है। तो यहां पे ये पेमेंट हमारी हो गई है। मैं अगेन कहूंगा बीइंग लिखना बहुत जरूरी है, फॉर्मेट करना बहुत जरूरी है, सब चीजों का ध्यान रखना। सर सैंपल पेपर आ गया क्या मार्केट में? नहीं आया जी, नहीं आया। आ, आने बस आ जाएगा, पूरे पेपर करेक्शन लग रहे हैं, आ जाएगा, आप चिंता मत करो। जैसे आएगा सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा, फोन नंबर दे दूंगा, सबसे पहले आप ही खरीद पाओगे उसको। चलिए बताइए बताइए कोई दिक्कत। अब एसपी टू एसपी कर दें, कर दें एसपी टू एसपी। सर लो जी क्या हुआ, एसपी टू एसपी, और ये एसपी टू एसपी कितने होंगे, दो लाख और दो लाख, ठीक है सर, दो लाख, यस दो लाख ही तो करा था डेबिट, पूरे को राइट ऑफ करना पड़ेगा आपको। चलिए ये हो गया। कहता है pass journal entry transaction in the books of Rainbow Limited, सारी की सारी जर्नल एंट्री हमने कर दी, किसी में किसी को कोई दिक्कत है तो बता दीजिए। बोनस इशू रह गया है ना, बोनस इशू, बैंक ओवरड्राफ्ट भी रह गया, बोनस इशू भी। चलिए बोनस इशू निकाल लेते हैं। सर बताइए बोनस इशू, बोनस इशू देखिए शेयर कितने हो गए, चार लाख ये, और पहले से कितना पड़ा हुआ है हमारे पास, पहले से पड़ा हुआ है हमारे पास बीस लाख, चार लाख ये, और पहले से पड़ा हुआ है हमारे पास कितना सर, कितना सर, बीस लाख, यानी चौबीस लाख, चौबीस लाख रुपए का है। बोलता है जिसके पास कितने हैं, एवरी फोर को देंगे एक, तो डिवाइडेड बाय फोर, चौबीस लाख, यानी सर छह लाख का बोनस इशू करना है। और रुपीस के टर्म्स में बताएँ, नंबर के टर्म्स में बताएँ तो सर साठ हजार रुपए का बोनस शेयर करना है। साठ हजार बोनस शेयर के लिए आपको छह लाख का सीआरआर चाहिए, जिसमें से कितने का सीआरआर बना लिया, बहुत सारा सीआरआर। ओ माय गॉड, सीआरआर भी तो नहीं बनवाया आपने भाई, गलत सलत करवा रहे हो, सीआरआर बनवाया ही नहीं। अब आपसे एग्जाम में भी ऐसी गलती हो सकती है ना, तो डरने की कोई बात नहीं, अब सबसे लास्ट में कर दो सीआरआर की एंट्री, कोई नंबर थोड़ी ना कटेंगे। तो सीआरआर में क्या जाएगा sir, general reserve, general reserve के बाद profit and loss, general reserve कितने का, बारह लाख का, ये कितने का, चार लाख का, और टू सीआरआर सोलह लाख का। समझे? अब बोनस इशू कर दें, बोनस इशू करते हैं हम, सीआरआर को डेबिट करो, कितने सर, कितने पैसे की जरूरत है सर, छह लाख, और to bonus issue, bonus issue छह लाख, और बोनस इशू के बाद क्या करें हम आगे, बोनस इशू छह lakh, to equity share capital, याद आया, छह लाख, ये लीजिए। कोई दिक्कत है तो बताइए। बोनस इशू ज्यादा का है क्या, चौबीस लाख ही थे ना, बोल रहे हो हाँ, क्या चार लाख के तो शेयर पड़े हैं, देखना कितने के शेयर है, गलत करा दिया। अरे देखना कितने के शेयर है जरा, चालीस नहीं है, चार लाख है। हाँ चालीस लाख के शेयर है ना, तो बोनस इशू तो कुछ और निकलेगा। एंट्री आप करोगे, मैं तो नहीं करूँगा। चालीस लाख और फ्रेश इशू चार लाख, टोटल चौवालीस लाख, और एक शेयर के कितने के शेयर के बदले, चार के बदले, तो डिवाइडेड बाय चार यानी ग्यारह लाख। लो ये गड़बड़ करा दिया, कोई बात नहीं, बस यहाँ ग्यारह ग्यारह लाख करना है। समझ में आया ग्यारह लाख कैसे है? चलो डन डन डन। कौन सा? अच्छा बैंक ओवरड्राफ्ट का हिसाब किताब बता देते हैं, लेने के लिए बोला है हालाँकि इसने। चलो बैंक ओवरड्राफ्ट भी बोल रहे हैं, रह गया तो चलो हिसाब किताब, वैसे जरूरत नहीं पड़ेगी हमें। टोटल पैसा कितना चाहिए था? टोटल पैसे कितने चाहिए था सर? टोटल पैसा चाहिए था हमें बाईस लाख नहीं, इक्कीस लाख अठहत्तर हजार, बाईस लाख इक्कीस लाख अठहत्तर हजार। बैंक में कितना पैसा पड़ा है? चार लाख। ध्यान रखना बैंक में कितना था? चार लाख। प्लस फ्रेश इशू से कितने आए, याद करो फ्रेश इशू से कितने आए, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, बस चार लाख। और कहीं से पैसा आया, एसेट्स इन्वेस्टमेंट बेचा आठ लाख अस्सी हजार। टोटल पैसे कितने हो गए? आठ और आठ, सोलह लाख अस्सी हजार। और कहीं से पैसे आया देखो, और कुछ बेचा उचा हमने क्या? नहीं आया। माइनस कर दो इक्कीस लाख अठहत्तर हजार, इतना पेमेंट किया तो बाकी ओवरड्राफ्ट होगा ना सर। सोलह लाख अस्सी हजार माइनस इक्कीस लाख अठहत्तर हजार, तो बाकी ओवर चार लाख अंठानवे हजार आपको बैंक से लोन लेना पड़ेगा। इसको क्या लिखना है, नोट में लिख देना। बाकी बैलेंस शीट बनाने को बोला नहीं गया, बैलेंस शीट अगर हम बनाते तो हो जाता फिर। बताइए कोई डाउट? डन।